धर्मगुरु बंधन तिग्गा जो है वेल्लोर अस्पताल में थे, तब ना हाल चाल पूछा ना कोई मदद की आपने।
देखिए, धर्मगुरु को भी हम ही लोगों ने बनाया। हमने कहा बंधन तुम बन जाओ धर्मगुरु। hemant soren जी से हमारा बहुत अच्छा संबंध रहा है शुरू से। उसको जेल जब भेजा गया तो हम लोगों ने, मगर हम लोग कल्पना मैडम से प्लान बना रहे थे कि उसको छूटना कैसे है, छुड़ाना कैसे है। sarna code नहीं देने का प्रावधान नहीं करोगे तो वो ठीक नहीं होगा। और जब बंद तो बंद, चक्का जाम तो पूरे झारखंड चक्का जाम, रेल जाम तो वो भी जाम।
झारखंड विधानसभा चुनाव को लेकर एक तरफ सियासी सरगर्मी तेज है तो वहीं जो प्रत्याशी है दिन रात मेहनत कर रहे हैं और लोगों से जनसंपर्क अभियान चला रहे हैं। इसी क्रम में जो है बिशुनपुर के विधायक हमारे साथ है, जो एक फुर्सत के क्षण में जो है हमारे साथ है। सर, सर्वप्रथम तो हमारे चैनल में स्वागत है आपका।
जी जी धन्यवाद।
देखिए, विधायक जी हैं चमरा लिंडा जी हैं, जो लगातार जो है लोगों से जनसंपर्क अभियान चला रहे हैं और लोगों से मिल रहे हैं और लोगों से बात कर रहे हैं। ये बड़ी बात है। और हमारे चैनल में जिस तरह से उन्होंने समय दिया है और समय देकर जो है बात करने के लिए वो तैयार है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि एक जो हमारे हाथ में जो एक कागज़ देख रहे हैं, ये है जन जागृति मंच का। इन्होंने विधायक जी पर आरोप लगाया है, कुछ ऐसे आरोप लगाए हैं जो विधायक जी को जवाब देने होंगे हमारे चैनल के माध्यम से, ताकि उन तक ये जो बातें हैं विधायक जी की पहुंच सके। विधायक जी, एक आरोप जो लग रहा है, ये जन जागृति मंच है, ये जन जागृति मंच क्या है, आखिर क्या है?
ये हमने इसको पता लगाने का कोशिश किया। ये जन जागृति मंच जो हम लोग उसको ढूंढे उसको, तो इस स्थिति में तो ऐसा हम मानेंगे इसको पॉलिटिकली प्रतिद्वंदिता के कारण ऐसा डिफेम करने के लिए दिया गया चीज़ है, ऐसा हम पहले तो उसको मानेंगे। लेकिन फिर भी वो सवाल अगर पूछा गया है तो उसका जवाब देना मेरा फ़र्ज़ है, क्योंकि उसको वो जानकारी नहीं है जो सवाल वो पूछ रहे हैं, तो उसमें किया क्या गया, क्योंकि हमसे तो उसने नहीं पूछा कभी, और इसलिए बेगाने में उसने सवाल डाल दिया, तो हमसे पूछ लेता और तब वो बोलते कि इस सवाल का जवाब उसने ये दिया जो गलत था, तो हम मानते। लेकिन सवाल ही ऐसा है जो मेरी भावना क्या है या मेरा पर्पस क्या है उसको जाने बगैर है, इसलिए जवाब देना मेरा कर्तव्य है उस सब पर।
चलिए, एक अच्छे विधायक की पहचान भी है कि इन्होंने इस सवाल का जवाब देने के लिए उन्होंने हामी भरी है। तो विधायक जी, सबसे पहला जो सवाल पूछा गया है कि प्रथम धर्मगुरु जयपाल उरांव के मरने पर आप घाघरा नहीं क्यों गए?
जयपाल उरांव मेरी सबसे संपर्क का सबसे ज़्यादा मतलब सानिध्य व्यक्ति हुआ करते थे। और एक तरह से हम लोग ऐसा मान लें कि पॉलिटिकली हम चल रहे हैं तो उनको हम लोग कहे गए कि जितने हमारे सामाजिक और धार्मिक काम हैं आप करें। उनकी मौत पर हमको दुख है, सभी को दुख है, लेकिन लोगों का आरोप ये होता है कि आप वहाँ गए नहीं, उसके लिए आप क्या किए या क्या करना चाहते हैं जिससे कि उसका नाम इस दुनिया में रह जाए, वैसे को नहीं पूछते हैं लोग। तो मेरी बात इसमें ऐसा है कि आपने तो कुछ नहीं किया, हमने इस विषय में किया कि जो स्कूल हम लोग जयपाल उरांव के नाम से ही स्कूल को नामांतरित कर रहे हैं, जो जय सरना लुरकुड़िया देवाकी में था, उसको स्कूल को ही उसके नाम से हम लोग कर रहे हैं। दूसरी बात है, इसकी बीमारी की हालत में हमने पैसा दिया कि आप जहाँ भी इलाज करा रहे हैं अच्छा से इलाज कराइए, पैसा लीजिए, आप जितना लगता है पैसा हम लोग दे रहे हैं। मेरे घर के हर मेंबर्स दिए, क्योंकि वो मेरे घरेलू मेंबर्स की तरह थे, उसको बचाना ज़्यादा ज़रूरी है और उसके लिए हमने क्या किया उसको पता नहीं है, इसीलिए ऐसा क्वेश्चन लोगों के द्वारा पूछा जाता है।
देखिए, दूसरा सवाल है कि विजय प्रकाश भगत आपके घर में काम करते थे, जिलिंग गिसरा में उनकी हत्या हुई, आप नहीं आए, क्यों?
विजय प्रकाश मेरा घर में काम नहीं करता था, वो मेरा एक पीए होता है और एक अनुसेवक होता है, तो मेरा अनुसेवक के रूप में रिकमेंडेड था विधानसभा की ओर से और उसको उसका तनख्वाह मिलता था। उसकी हत्या कमोवेश उनके भाई खानदानों ने करा, क्योंकि वो अकेला बेटा था, ज़मीन से विवादित मामला था, इसलिए उनकी हत्या करी गई। उसके लिए हम लोगों ने जितना प्रयास, उसकी ज़मीन लैंड को जो छीना जाने का कोशिश कर रहा था, उसकी माँ को परेशान किया करने का कोशिश कर रहे थे, थाना में उसको हम लोग उसके जो हत्यारे हैं अभी अभी सब पकड़ा गए हैं, उसको कैसे करना है, इन सभी चीज़ों को, क्योंकि वो तो मेरा आदमी था, मेरे लिए काम करता था, और इसीलिए उसके बाद के परिवार को कैसे ठीक करना है, उसका जीजाजी के साथ मिल करके हमने उस परिवार के LRDC से, DC से, ज़मीन के विषय में, उसका जेल के विषय में, उसका जितना प्रॉपर्टी को लोग छीनने की कोशिश कर रहे हैं, सभी विषय पे हम लोगों ने काम किया। और उसके आने वाला कल जो पर्पस था, जो मुद्दा पर उसको मारा गया था परहैप्स, उस पर सभी काम हम लोगों ने किया। वापस कराने में अब भी जो लोग मारे हैं उसको जेल भिजवाने के लिए और भेजे जाने के लिए अगर नहीं एक्शन लिया जा रहा है तब भी हम लोग उस पर अभी लगे हुए हैं कि आप उसको एक्शन लीजिए और ठीक कीजिए। और उसकी बूढ़ी माँ है और उस बूढ़ी माँ से लगातार संपर्क में रहे हम लोग, और उसका दामाद है, उसकी माँ का मतलब उसका जीजा जी था, उससे भी लगातार संपर्क में रहे हैं। और जितना सहयोग हो सके, कोर्ट कचहरी, लड़ाई झगड़ा, पैसा कौड़ी कहाँ से लगेगा, कौन वकील रहेगा, सब कुछ हम लोगों ने किया।
एक सवाल और है कि मुख्यमंत्री hemant soren की गिरफ्तारी हुई थी, उसमें रैली निकाली गई थी, आप उस रैली में नहीं गए।
hemant soren जी से हमारा बहुत अच्छा संबंध रहा है शुरू से। उसको जेल जब भेजा गया तो हम लोगों ने, अब इन लोगों को तो पता नहीं है कि हमारा संबंध कहाँ से किससे और क्या कर रहे हैं हम, वो रैली को देखता है, मगर हम लोग कल्पना मैडम से प्लान बना रहे थे कि उसको छूटना कैसे है, छुड़ाना कैसे है। और अभी भी हम लोग उस पर चर्चा कर रहे थे। जब हम जाते थे सीएम आवास में, उनके घर में, तब इसी विषय पर चर्चा करते थे, सोचते थे कि हम लोगों को क्या होना चाहिए, क्या करना चाहिए। हमने कई बार कहा कि इस विकट परिस्थिति में हम लोग सब साथ में रहेंगे और हैं भी साथ में, ताकि लोगों को ये पता ना चले कि ऐसा स्थिति में ये या चमरा लिंडा हो या दूसरे अन्य हो या किसी तरह का कोई हो, ये रैली में जाना आना ये साबित कभी नहीं करता है कि हम उससे कितने इंटेंगल हैं, उससे कितने संबंधित है और कितने उससे नज़दीकी है। तो वो पता नहीं है, इसलिए लोग ऐसा बोलते हैं, मगर ऐसा है। हम लोग मैडम से इस पर शेयर करते थे और शेयर करके प्लान में भी हमारी हिस्सेदारी रहती थी कि उसको छुड़ाने में क्या हो रहा है, कब तक होगा और कैसे होगा और क्या क्या हुआ। और वो भुइहरी लैंड पर झूठा आरोप लगा करके किया, तो भुइहरी लैंड कैसा था, क्या था, उस पर क्या लो होगा नहीं होगा, आरोप ठहराया गया है, गलत ठहराया गया है, इस सब सारी चीज़ों पर हम लोग उसके बाद जब निकले तो भी हम लोगों ने जा कर के उनसे बात किया कि अब तो जैसे हमने पूछा कि महात्मा गांधी जब निकल के आते थे तो हर बार नया नया वो घोषणा करते थे, मतलब भारत छोड़ो आंदोलन कर देते थे तो सत्याग्रह आंदोलन कर देते थे। आपने क्या क्या सीख के आया? उसने कहा कि हम बहुत कुछ सीख के आए हैं, आने वाला कल में हम लोग दिखाएंगे। चलते हैं, मिलते हैं और फिर से सरकार बनाने की कोशिश करते हैं और बनाएंगे हम लोग, उसके बाद दिखाएंगे अभी कि हमने हमको जो भेजा गया है उसका कितना बीजेपी वालों को भोगना पड़ेगा, कितना तकलीफ़ें होंगी, कितना दिक्कतें आएंगी। और वाकई ऐसा है, उसके भेजने से आदिवासियों में जो सिंपैथी आई है वो बीजेपी को पुनः परास्त करेगी।
एक सवाल और है कि बसंत सोरेन को राज्यसभा सांसद के लिए वोट देने नहीं आए।
नहीं, इसमें भी लोगों को जानकारी नहीं है। देखिए, पिंटू बाबू और hemant soren को जब हम हॉस्पिटल में थे, क्योंकि डायबिटीज़ होने के बाद हॉस्पिटल में रहना मेरे लिए बहुत कठिन, मतलब हॉस्पिटल जाना ही मस्ट था। 11 तारीख को था, तो हम लोग 9 तारीख को सीएम साहब को बुलाए, हॉस्पिटल में बुलाए फ़ोन करके, हेमंत बाबू को भी बुलाए, पिंटू बाबू भी, दोनों थे। और हमने कहा कि हमें आप किसी तरह से यहाँ से ले जाने का उपाय करिए, हम जा नहीं सकेंगे, हम चल नहीं सकेंगे, हम बहुत कमज़ोर हो गए हैं। उन्होंने कहा कि कल हम आपको ले करके चलने का बात करेंगे। कमोएस अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट को जो रघुवर दास की थी, उन्हें पता चल गया कि हम हॉस्पिटल में हैं। उनको तो एक एक वोट का ज़रूरत था कि कट जाए, और इसीलिए उसने चारों तरफ से एक केस था मेरे ऊपर, उसको ढूंढा गया और उस केस के कारण चारों तरफ से पुलिस फोर्स लगा के उसको घेराबंदी कर दी गई।
घेराबंदी करने के बाद वहाँ से निकल पाना मेरे लिए तब तक जब कोर्ट अलाउ करता तभी संभव था। सुप्रीम कोर्ट भेजा गया, hemant soren ने अपनी वकील को सुप्रीम कोर्ट भेजे कि इसको अलाउ किया जाए, मगर अनफॉर्चुनेटली ये भी शाम हो जाने के कारण वो संभव नहीं हो पाया, अलाउ हमको नहीं मिल पाया। और पुलिस की घेराबंदी इतनी थी, लेकिन हम लोग 2 दिन पहले ही बात कर चुके थे, hemant soren जी से भी बात कर चुके थे, पिंटू बाबू भी थे, दोनों ने कि हमको कैसे आप वोट देने ले जाएंगे, ये तो किसी को पता नहीं है, हमने किसी को बताया नहीं। ये बात हमसे पूछ के क्यों नहीं बोला गया, आपने किया कि नहीं? अगर हम ये बात बोल रहे होते उसके बाद वो वेरिफिकेशन करता कि हम सही बोल रहे हैं कि नहीं बोल रहे हैं, तब ये क्वेश्चन डालता। लेकिन ये क्वेश्चन सारा पॉलिटिकली राइवलरी इन्फ्लुएंस है सब। तो जैसे हमने कहा कि बीजेपी वालों ने वो जन जागृति मंच है उसने जारी किया है, लेकिन फिर भी ये लोकसभा में भी उन लोगों ने जारी किया था पहले का चुनाव में, इसलिए मेरा इन बातों को जवाब देना लाजमी है, फर्ज है।
और एक सवाल, आप रैलियों में नहीं जाते हैं क्या? क्योंकि यहाँ पर फिर से आरोप लगाया कि मध्य प्रदेश मणिपुर का कांड हो या छत्तीसगढ़ का जो कांड हो।
रैली, आदिवासी रैली तो हमने जो किया, मेरी नेतृत्व में जितनी हुई है ना आज तक 2001 से लेकर 9 के बाद तो हम एमएलए बन गए, एमएलए बनने के बाद हो नहीं पाया, लेकिन 2001 से 2009 तक आदिवासियों की जितनी भी कानूनी प्रावधान है, पेशा एक्ट है, सीएनटी एक्ट है, आरक्षण है, 1932 का खतियान है, सभी विषयों पर जितना आंदोलन किया है, हम सोचते हैं कि कोई एमएलए या तो कोई मंत्री लोग या तो कोई सामाजिक काम करने वाला लोगों ने भी नहीं किया है। हम लोगों ने क्या तमाशा करके रखा करते थे, और जब बंद तो बंद, चक्का जाम तो पूरे झारखंड चक्का जाम, रेल जाम तो वो भी जाम। ये मुद्दा नहीं करोगे ठीक नहीं हो, परिसीमन को अगर नहीं रोकोगे तो वो ठीक नहीं होगा, sarna code नहीं देने का प्रावधान नहीं करोगे तो वो ठीक नहीं होगा, पेशा कानून के तहत मुखिया का हमारा भूरिया कमेटी लागू नहीं करोगे तो वो भी ठीक नहीं होगा, सीएनटी एक्ट को ठीक से नहीं लागू करोगे तो वो भी ठीक नहीं होगा, सब चीज़ को नहीं करोगे तो ठीक नहीं होगा। आंदोलन, चक्का जाम, रोड जाम, सब जाम, इतना किसी ने नहीं किया आज तक।
एक और आरोप है कि धर्मगुरु बंधन तिग्गा जो है वेल्लोर अस्पताल में थे, तब ना हाल चाल पूछा ना कोई मदद की आपने।
देखिए, धर्मगुरु को भी हम ही लोगों ने बनाया, ये धर्मगुरु नहीं थे। 2002 में इसको आदिवासी छात्र संघ का उपाध्यक्ष हमने बनाया था। उसके बाद जब मैं इलेक्शन में आ गया तो वो धर्म का पद लोग मुझे धर्मगुरु मानते थे। अब हमको इलेक्शन में आ गए तो धर्मगुरु तो मानना बंद हो गया, किसी को देना था। हमने कहा बंधन तुम बन जाओ धर्मगुरु। 2006 में हम लोगों ने घोषणा कर दिया कि आज से धर्मगुरु के पद इनके पास रहेगा। और इसीलिए उस पद का देखो, मगर धर्म से धर्म का पद का दुरुपयोग करेंगे तो हम उसको नहीं मानेंगे। अरमई का सरना जमीन, जतरा जमीन, हमने पता लगाया, झंडा गड़ा उखड़ गया।
उसमें डील हो गया। पुग्गू का सरना ज़मीन 8 एकड़ ज़मीन, उसमें हमें जानकारी मिली कि इनकी इन्वॉल्वमेंट है, क्योंकि वो ज़मीन को अगर किसी को सरना धर्म गुरु अगुआ है उसके स्वीकृति के बगैर किसी का आना और रजिस्ट्री हो जाना और म्यूटेशन हो जाना इम्पॉसिबल। हमारी जानकारी में आया कि इसकी इन्वॉल्वमेंट है। हमने कहा कि तुम जाके रिपेंट करो और बोलो कि नहीं किए हैं, या तो बोलो कि इसके खिलाफ हम आंदोलन करेंगे, ये भी बोलो आप। तो आंदोलन उसने ये कभी नहीं कहा, प्रेस में भी कभी नहीं दिया कि हम इसके खिलाफ आंदोलन करेंगे, धरना देंगे। तो ये साबित करता है। और कुछ लोगों ने हमें क्लियर कट कहा कि उन लोगों को हम लोग पैसा दे दिए, आपको भी लेना है तो ले लीजिए, ऐसा भी बात हमें कहा गया। हम क्लियर एंड कन्फर्म, तो ऐसे में हम भाग नहीं देंगे, साथ में हम नहीं रहेंगे। जिसको जो पद दिया गया है धर्म को रक्षा करने के लिए, उसको ज़मीन को अगर बेचेगा चाहे बेचवाएगा तो, और उसके विरुद्ध में नहीं रहेगा, उसके लिए खिलाफ आंदोलन नहीं करेगा। और भी कई जगह मांडर कॉलेज की ज़मीन, करम की ज़मीन है, कई ऐसा ज़मीनें हैं जिस पर हम लोगों ने जानकारी मिला। अदरवाइज हम लोग तय कर लिए थे जब बेलोर गया था।
हाँ, यहाँ ये भी आरोप लग रहा है।
हाँ, आप पर, मेरे पर भी लगाता है, वो उसमें लगाया है, लेकिन हम उस पर यह भी बात कहेंगे कि आप जैसा हम कह रहे हैं कि अरमई का ज़मीन उसने डील किया, चाहे बेच दिया, चाहे नहीं लड़ा, चाहे उसके कारण बाउंड्री हो गया।
हाँ।
पुगू का ज़मीन उसमें भी हमें जानकारी है, मांडर कॉलेज का ज़मीन उसमें भी जानकारी। ऐसा मुझे कोई भी लैंड पर बताएं कि चमरा लिंडा ने उसको बेचा या चमरा लिंडा ने उसको छीना, कोई लैंड बताए। ऐसे ही बोल देंगे आप आदिवासी ज़मीन को या किसी ज़मीन को, कौन ज़मीन को, कौन खाता को, कहाँ का ज़मीन को, किसका ज़मीन को, तभी तो मैं बताऊंगा कि वो अगर वो आरोप लगाएगा तब हम बताएंगे कि वो किसका है, क्या है, हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे उस पर। आरोप बेबुनियाद है।
ढोल नगाड़ा दरी ड्राम बांटकर यहाँ की माताओं बहनों को बुड़बक बनाया, भविष्य बर्बाद किया।
ऐसा है, हम लोग स्वयं आदिवासी बर्बादी के कगार पर रहे थे। एंथ्रोपोलॉजी, सोशोलॉजी ऐसा कहते थे और हम लोग भी देखा करते थे, आदिवासी कल्चर संस्कृति बिल्कुल डूब रहा था। उसका नगाड़ा, ढोल, मांदर ये सब गांव-गांव में बिल्कुल अभाव हो गया था। ये ऐसा चीज़ है जिससे उसकी पहचान बनती है, जिससे उसका पर्व त्योहार और उसका कल्चर, उसका आदिवासी का कल्चर मतलब उसका नृत्य और संगीत, ये संगीत खत्म हो रहा था, समाप्त हो रहा था। रागें उसके पास जो हैं वो समाप्त हो रहा था, अखड़ा उसके पास जो है वो समाप्त हो रहा था, हो चुका था। 2001 के आसपास हम लोगों ने देखा था। अब उसको जगाना था। अब जगाने के लिए अगर हम नहीं देंगे, रागों को बनाना था। जैसे हमारा जो आदिवासियों का होता है ना, शादियों वगैरह में जो राग लय ताल होता है, या कर्मा में होता है, अखड़ा में जो होता है, या सरूल में होता है, या जतरा में होता है, बाजा है तो राग आएगा, राग आएगा तो गाना आएगा, तो ये तीनों आएगा तो आदिवासी का पहचान बचेगा। जैसे हमको याद है हमारे मुंडा जी कहा करते थे, रामदयाल मुंडा जी, जे नाची से बाची, मतलब उसके एक उनका कहने का यह था कि तुम्हारे पुरखों ने इसको करने के पीछे बहुत सारा फिलोसॉफी रखा है, उसको तुम करो। तो मेरा गांव-गांव ये नहीं हो रहा था। मेरा गांव में भी खुद हम देखते थे, कर्मा में मांदर हट गया, नगड़ा तो था ही नहीं, शादी आ गया तो डीजे बाजा चल रहा है मगर ढाक नहीं है। हमको देना बांट के अपना संस्कृति को बचाने के लिए, हम उसको लुभाने के लिए नहीं दिए हैं, कल्चर को बचाने के लिए उसका गांव में उसको उस कल्चर दी है। डेगची ढकना जो भी प्राइज हम करते हैं तो कल्चर उसकी संस्कृति, डूबती हुई संस्कृति को पुनः आए और उसके प्रति रुझान बने। कार्तिक उरांव थे उस समय में, ऐसा बड़े जतरा करम सरहुल कल्चर सब हुआ करता था, मगर उसके बाद में धीरे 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 लोप होते होते सभी तरफ बिल्कुल बंद हुआ था। बिशुनपुर विधानसभा में तो कम्प्लीटली क्लोज। अब उसको जगाने के लिए हमको ये करना पड़ा और करना मेरे लिए फ़ायदेमंद हुआ। अभी मेरी कल्चर जगी है, संस्कृति जगा है, सरना जगा है, सब बेहतर हुआ है। आदिवासी में एक रेनेसा आया है और एक क्रांति की तरह आया, धर्म संस्कृति के प्रति आया है। लाल पार साड़ी नहीं था 2001 के पहले, ये झंडा भी नहीं था सरना झंडा। इसकी शुरुआत और सोच हम लोगों ने पैदा किया और इसलिए कल्चर और धर्म और संस्कृति को बेहतर करने के लिए ही हम लोग इन चीज़ों को भी प्रदान करते हैं। दूसरी बात यह है कि ये चीज़ें प्रदान करते हैं सपोज, तो अभी गांव-गांव में ऐसा हो गया है कि डेगची है, ढकना है या ड्रम है या कई चीज़ें हैं, ऐसा टेक कुर्सी हैं, सब प्रत्येक गांव में हो गया है, प्रत्येक गांव में हो गया है। तो उसका कितना हज़ार बच रहा है उसका शादी में, विवाह में या उसका किसी तरह का पर्व त्यौहार में मोरनी हेरनी होता है, बहुत सारी चीज़ें। तो एक गांव में एक साल में कई घरों में होता है, तो वो लोग बांटते हैं, डेग नहीं खरीदते हैं, लाते नहीं हैं, भाड़ा में नहीं लाते हैं। 20,000 बचता है उनका, 20,000 बचना उनके लिए बहुत है। और इसीलिए ये प्रत्येक गांव में हुआ है। हमको वो बताए ना, और दूसरे लोग क्यों नहीं दिए? बिशुनपुर विधानसभा के अलावे लोहरदगा विधानसभा में किसी ने दिया नहीं, मांडर विधानसभा में किसी ने नहीं दिया, सिसई विधानसभा में किसी ने नहीं दिया। हम देते हैं तो कहीं से करके देते हैं, अपना फंड का पैसा देते हैं, अपना पॉकेट से देते हैं, जैसे भी करके देते हैं, तो उसमें बुराई क्या है? उसमें तो लाभ ही लाभ है उसको। अगर हम उसमें ठगने का बात होता, नकली चीज़ देने का बात होता, तो आप बोलते कि ये देंगे बोल के नकली चीज़ दे दिया, ऐसा आप बोलते हैं। मगर फिर भी इसको देने के पीछे मेरा कल्चर और संस्कृति को उभारने का लक्ष्य था, ये प्राइज दे करके उसको ठगने का नहीं था। अच्छा, ये प्राइज हम अगर इलेक्शन के दौरान देते तब ना आप बोलते, हम पाँचों साल देते हैं, तो उसमें ठगने का सवाल क्या है?
आदमी लोग तो 5वां साल में देता है ना, हम शुरू से देते हैं। तो इसका मतलब तो साफ हुआ कि मेरा मनसा ठगना नहीं था, नहीं तो हम 5 साल इंतजार करते ना तब ना देते, हम तो शुरू से देते हैं, 15 साल से दे रहे हैं।
चलिए, आरोप थोड़ा सा और है, जवाब दे दें। पेशा एक्ट, शिक्षा में गिरावट, पेपर लीक पर चुप क्यों?
भूरिया कमेटी को लागू करना होगा। 18 नवंबर 2000, ये मेरे दिमाग का उपज, भूरिया कमेटी लागू करो। 18 नवंबर 2000, झारखंड 15 नवंबर को बना, 18 नवंबर को रैली निकाल करके कचहरी, रांची कचहरी में, यहाँ से हम लोग सैनिक मार्केट से कचहरी तक गए, भूरिया कमेटी को लागू करना होगा, तब लागू हुआ है। 10 साल रुका तब आदिवासी मुखिया बन पाए हैं। इसीलिए वो हमको क्या पूछेगा कि वो कहाँ से पेशा के लिए बात नहीं करते हैं। वो पैदा करने वाला, हम लोग उसको शुरुआत करने वाला, आंदोलन करने वाला, इसको जानता भी नहीं था भूरिया कमेटी क्या है और पेशा एक्ट क्या है। उस समय से हम लोगों ने इसको शुरू किया है।
अच्छा, धर्म कोड पारित होते समय विधानसभा क्यों नहीं गए? आरोप है।
सरना धर्म कोड का पैदाइश, सरना धर्म कोड का मांग 2001 आदिवासी छात्र संघ का एजेंडा में सबसे पहले वो एजेंडा को ही हम ही लिखते थे, इसलिए सब वो एजेंडा ही मेरा है। sarna code, sarna code 2001 के पहले कोई नहीं जानता था, कोई डिमांड भी नहीं होता था। हमें एंथ्रोपोलॉजिस्ट, हम एक्चुअली यूपीएससी जेपीएससी का एग्ज़ाम लिखा करते थे, तो मिश्रा कोचिंग हम जाया करते थे। तो एंथ्रोपोलॉजी में एक दिन जब सब्जेक्ट हमने चेंज किया हिस्ट्री से, उसको उसने कहा कि देखो ट्राइबल पूरा वर्ल्ड से मिट तो गया, भारत से भी मिटने वाला है। कल्चर मिट गया, उसका धर्म मिट गया, उसका सरना मिट गया, उसका पूजा मिट गया, उसका पहान पुजार मिट गया, ये बंट जाएंगे। मतलब ये आदिवासी कुछ चर्च में चले जाएंगे, क्रिश्चियन हो जाएंगे, कुछ हिंदू हो जाएंगे। मेरे दिमाग में ये बातें आई कि इसको बचाने के लिए हम लोगों को अब बिगिनिंग करना चाहिए और sarna code ही हमें प्रदान करके हमारी आइडेंटिफिकेशन को बना सकता है, और वो केंद्र के पास है। तो केंद्र के पास है, राज्य सरकारों को तो हमने वो डिमांड करते करते अभी तक, मतलब जितना दिन हुआ हमने वो डिमांड करा और डिमांड से सब लोगों को अवगत भी कराया, उसके बाद लागू भी, आगे भी गया। अभी बहुत सारा ट्राई पूरा भारत देश में भील और गोंड भी कह रहे हैं कि हमको sarna code मिलना चाहिए। मुझे फक्र है इस विषय पे कि मेरे दिमाग की और मेरे शुरुआत किया हुआ चीज़ अभी भारत देश में, भारत देश के सभी आदिवासियों के बीच में फैल चुकी है ये चीज़।
सड़कों की जहां बात करें तो इन्होंने आरोप लगाया कि सेहल, बरांग, रूकी घाट, सेरेकदाग, चंदगो, सलामी जैसे गांव में सड़क नहीं बने, आखिर क्यों?
ऐसा पारी पारी से सबको देते हैं, जैसे 30 किलोमीटर तो 5 रोड 6 रोड बनता है ना। फिर भी हमको जैसे जानकारी मिला था तो हम लोगों ने सेक्रेटरी से मिल करके 2 रोड पर विशेषकर, एक इटकिरी से सेरेंगदाग का और एक घाघरा से रुकी से होते हुए बिमरला से होते हुए दिरगांव तक का रोड को हमने ये बनवाया। उसका प्रोजेक्ट एक का 105 करोड़ का बन गया इसका, इस रोड का।
और उसका 85 करोड़ का बन गया। तो हमने पूछा कि दोनों को मेरा पास कर दीजिए। तो सेक्रेटरी वगैरह कहा कि देखिए हम लोग सभी विधायक को बांट रहे हैं, तो लगभग लगभग 100 करोड़ का काम आपको मिल सकेगा। जैसे रायपुर हम लोग गए थे, जब सरकार गिर रही थी तो हम लोग गए थे, तो उसी समय यह तय हुआ था कि 100 करोड़ का काम दिया जाना है। मेरा काम 200 करोड़ का चला गया। तो उसमें से उन लोगों ने तय किया कि जो 105 करोड़ का है उसको हम लोग बाद में करेंगे और 85 करोड़ का है जो इटकिरी से सेरेंगदाग तक है उसको हम लोग ओके कर देते हैं। उसको ओके किया, वो भी लाइन में है, उसको भी पास किया, लेकिन उसका 105 करोड़ होने के कारण उसको बैक कर दिया है, रखा है। अब हमें उनके सेक्रेटरी के पास बैठना होगा, कैबिनेट से बैठना, मुख्यमंत्री से बात करनी होगी कि इसको देने से क्या है, क्या दिक्कत है। पूरा उग्रवादी क्षेत्र है, इसको प्रायोरिटी इसलिए मिलना चाहिए क्योंकि यहाँ से आना मुश्किल है, जाना मुश्किल है। अभी हम लोग 3 दिन पहले वहाँ गए थे और 3 दिन गए तो वाकई स्थिति ऐसा था नहीं है कि उसमें लोग चल सकें, आ जा सकें। इसलिए तुरंत हमने कहा कि अब मुर्मीकरण कर दो। कुछ पैसा मेरे पास था, हमने मुर्मीकरण दोनों रोड को करने के लिए दे दिया और हमने एश्योर कराया कि अभी दो लेन का रोड बनेगा 105 करोड़ वाला। अभी हम आने वाला कल में बैठ के उसको पास कराएंगे और उसको ओके कराएंगे ये रोड को, दोनों रोड को। और दोनों रोड को हमने श्योर करके और उसको श्योर करके हम आ गए हैं कि हम सबसे पहले प्रायोरिटी में जो हमारा कोटा का मिलता है उसको देंगे। हमने ये भी बात भी कहा कि देखिए इतना बड़ा क्षेत्र है, जैसे भंडरा में ही उस दिन हम लोग 11 रोड का शिलान्यास करें, तो मेरा इंटेंशन नहीं है, ऐसा बात नहीं है, लेकिन क्षेत्र इतना बड़ा है कि आते आते समय लग जाता है। वेट कर लें, थोड़ा सा वेट कर लें, काफ़ी दिनों से नहीं बना है, इसको भी हम मानते हैं, लेकिन उसको हम लोग प्रयास नहीं किए ये भी बात नहीं है, प्रयास किए और 105 करोड़ का बजट बना है। लेकिन 105 करोड़ कहने में इतना भारी लगता है कि लोग जल्दी से ओके करता नहीं है, इसलिए उसको थोड़ा सा हम लोगों को थूड़ना पड़ेगा कि और बैठ करके ठीक करना पड़ेगा, उसको बताना पड़ेगा रीजन कि उसको जल्दी से करिए। तो इस बार हम लोग उसको कर देंगे, 2 लेन का बन जाएगा यहाँ से वहाँ तक रोड।
चलिए, विधायक जी ने आश्वासन दिया इस पर। 15 साल में टाना भगत कॉलेज घाघरा का हाल जानने नहीं आए।
टाना भगत कॉलेज में किसी ने दिया ही नहीं कोई चीज़, जो सरकार बनाया वही। मैंने 25 लाख का एक बिल्डिंग बनाया, लाइब्रेरी बनाया, हमने बनाया उसको, आज तक कोई विधायक वहाँ दिया नहीं है, हमने दिया है। तो और क्या चीज़ चाहिए? लाइब्रेरी दिया, किताबें दी और उसको पढ़ने को लड़कों को, बच्चों को प्रेरित किया कि आगे बढ़ो, ठीक से करो, IAS IPS बनो। ज़रूरत पड़ता है तो हम लोग आर्मी वगैरह ट्रेनिंग के लिए, पारा मिलिट्री फोर्स के लिए भी अलग से जगह बना दिया है, हॉस्टल बना दिया है, खाना पीना फ्री कर देते हैं वहाँ, दौड़ धूप करने के लिए जगह है। एक तो अग्निवीर में भी चला गया इस बार, कमांडो में चला गया, अग्निवीर से ऊपर बेहतर करके कमांडो में चला गया। तो इसलिए कॉलेज स्कूल एजुकेशन हमको पता है, एजुकेशन इस सोसाइटी को बेहतर करेगा और इसलिए टाना भगत विद्यालय में हमने 25 लाख का लाइब्रेरी एंड the books प्रदान किया है। तो उससे ज़्यादा और क्या उम्मीद करते हैं? और भी कुछ उम्मीद करते हैं तो हमको बताइए, पढ़ाने जाइए कहेंगे तो हम पढ़ाने भी जा सकते हैं जो तुम्हारे मेरे पास है। मगर इससे पहले कि अगर हम कंपेयर करेंगे कॉलेज के विषय में तो किसी ने दिया नहीं, हमने दिया वो चीज़।
विधायक जी, एक आरोप लग रहा है कि कर्मा उरांव, वीरेंद्र भगत जैसे कई लोगों के मरने पर घर वालों को पूछा नहीं आप।
नहीं, कर्मा उरांव जी को तो लोहरदगा से एमएलए बनने के लिए टिकट हम लोगों ने आदिवासी छात्र संघ ने दिया उसको, लोहरदगा से लड़े वो। अगर उनके प्रति कोई दुर्भावना रहता तो ये कैसे संभव होता। उसको हमारे साथ में रहे, हम लोग के गुरु थे। हम लोगों ने कहा कि गुरुजी हम बिशुनपुर से लड़ रहे हैं, आप लोहरदगा से लड़िए, और एक आध कोई सीसई से लड़ेगा, और वो लड़े और बेहतर पारिवारिक संबंध से लड़े और अच्छा वोट लाए थे। शुरुआत में 14,000 लाए, दोबारा रिपीट नहीं हो पाया क्योंकि दोबारा हम बिशुनपुर से ही लड़ गए, अब खुद लड़े नहीं। तो इसलिए ऐसा नहीं था किसी तरह का दुर्भावना और किसी तरह की बातें नहीं थी, बल्कि हम लोगों ने वो टिकट दिया इसको। जाहिर वीरेंद्र भगत की भी वाइफ को अभी भी हम लोग ये पैरवी कर रहे थे कि ठीक है वो आंसू में चली गई तो आंसू से ही उसको मांडर से टिकट मिल जाए या लोहरदगा से मिल जाए। इस बार हम लोग एकदम सुदेश महतो जी से प्रयास किए थे और उनकी शादी में आना जाना, घर आना जाना सब कुछ मेरे साथ बेहतर रहा है। उसकी जगहों को, मूर्ति को बनाने के लिए योगदान कैसे करना है, कितना देना है या क्या करना है, कोई ज़रूरत पड़े। अभी भी उनकी वाइफ से मेरी बहुत अच्छी संबंध है और वो जब भी किसी तरह की बात होता है तो शेयर करती हैं। उसको बातों को कैसे कोई जानेगा, जो नहीं जानेगा वो सबको तो लगेगा कि उनसे संबंध है नहीं है क्या है, तो अजीब स्थिति में उसको प्रतीत होगा, तो आरोप लगाएगा वो। तो इसलिए हम बहुत तो नहीं देते हैं इसको, तरजीह नहीं करेंगे, मगर जो आप बोल दिए हैं तो हम लोग को जवाब देना जरूरी है।
अच्छा, और 3 आरोप है ना?
हाँ,
<laughs> 15 वर्ष में कोई विकास का काम नहीं किया आपने।
विकास, देखिए विकास किसको कहते हैं और करता कौन है। एक एमएलए के पास 5 करोड़ रुपया मिलता है, 5 करोड़ एक साल में, और 1000 गांव है। तो अगर विकास किस पैमाना पे कह रहे हैं तो क्या हम 5 करोड़ रुपया को सारा का सारा पैसा हम आदिवासियों को दे देते हैं। हम इवन मुस्लिम को भी नहीं देते हैं, इवन हिंदू भाई को भी नहीं देते हैं, आदिवासियों को दे देते हैं। मगर वो 5 करोड़ कितना है? बहुत कम है। तो इसलिए उसका जो विकास होता है, असल में ज़्यादातर हम लोग कोशिश करते हैं कि सरना धर्म का जो स्थल सबसे पहले हमने शुरुआत किया उस पैसा से सरना का बाउंड्री करना शुरुआत किया, तो अभी सभी विधानसभाओं में शुरू हो गया। अखड़ा को बनाना, अखड़ा इन आदिवासियों का मंदिर है, उसी में पूजा पाठ होता है, कर्मा सरुल सब होता है। उसको बनाने में, वहाँ लाइट देने में, तो जो धार्मिक और सामाजिक कार्य है उसमें उन पैसों को आगे बढ़ाने के लिए काम किया। जैसे एक बात हमने कहा कि ढोल मांदर नगाड़ा कल्चर को सेव कैसे करेंगे, बचाएंगे कैसे, इसी से बचेगा। तो उन पैसों को हम यहीं खर्च करते हैं और करीब करीब सभी गांवों में ये ढोल मांदर नगाड़ा हो चुका है, जिसके कारण कर्मा और सरुल में अब दिखने लगता है कि इनके पुरखों के द्वारा 100 साल पहले आदिवासी कैसा इनका संगीत और गीत हुआ करता था, अब फिर से रिवाइव हो रहा है, इसलिए दिख रहा है, अब वापस आ रहा है। जो बुझ गया था, जो ख़त्म हो गया था, वापस आ रहा है वो।
तो इसलिए उन पैसों का हम लोग वहाँ उपयोग किए। 12 स्कूल हम लोग अभी बनाए हैं, सब में 300 से 400 बच्चे पढ़ रहे हैं सभी में। इंग्लिश और मैथमेटिक्स को हम लोग विशेष केयर कर रहे हैं। एक आरोप इसमें लोग लगाता है कि पैसा ये लेता है, हम पैसा लेते नहीं हैं। टीचर हम बाहर से लाते हैं, आंध्र प्रदेश से टीचर लाते हैं, तो उसको हमको पैसा देना पड़ता है। हम कहीं कहीं से जुगाड़ करके उनको तनख्वाह देते हैं ताकि ये इंग्लिश एंड मैथमेटिक्स इसका हमारा बच्चों का बेहतर हो सके। और वो सभी इंजीनियरिंग पास किए हैं, NIT पास करे हुए हैं स्टूडेंट्स हैं। जो लोग अभी नौकरी नहीं मिली तो हमने कहा कि आप आइए और हमारे बच्चों को पढ़ाएं। आप हमको बताइए, ऐसे स्कूल या तो इसे सरना बाउंड्री का काम या तो नगाड़ा ढोल मांदर अन्य विधानसभाओं में अगर किसी ने किया है, आदिवासी का 28 सीटें हैं, सभी आदिवासी MLA होते हैं, किसी ने अगर किया है तो बताइए। और अगर ये करना गलत है वो भी बताइए हमको कि ऐसा मत करिए कह के, स्कूल मत खोलिए, ढोल नगाड़ा मांदर मत दीजिए, या अखड़ा को मत बनाइए, या सरना का बाउंड्री मत करिए। हमने उसी को काम किया है।
झारखंड हित में गठबंधन की बात नहीं मानी आपने, ऐसा है क्या?
हमने देखो, गठबंधन की सरकार में हम थे और अभी भी हैं, और गठबंधन की सरकार में ना होते तो ये टिकट ना होता, समाप्त हो गया होता। आप सोचेंगे थोड़ा सा तो ये क्लियर आ जाएगा कि हम उसकी वैल्यू का हमारे पास सामान है। मगर ऐसा है, हम आदिवासी हैं, आदिवासी बचेंगे तब मेरा गठबंधन भी बचेगा, तब पॉलिटिक्स भी बचेगा, और तब मेरा फ्यूचर भी बचेगा, मेरा बच्चों का सम्मान भी बचेगा। हमारा इन्हीं चीज़ों पर खतरा है और वो आदिवासी गोलबंदी से ही होगा। जैसे हमने कहा sarna code का दरवाज़ा बंद कर दिया, 25 साल में जो चीज़ पैदा किया गया उसको बंद करने का कगार में है। मतलब उसका कहना है कि आप भूल जाओ, ये तुम्हें नहीं मिलेगी। उसको बचाना है, उसको फिर से लाना है। नौकरी का आरक्षण और परिसीमन का आरक्षण और MLA का आरक्षण वो घट रहा है, व्यापक पैमाने पे घट रहा है, और घटाएगा ये लोग। तो घटाने से पहले हमको उसको बताना है कि तुम नहीं घटा सकते, क्योंकि ऐसा प्रावधान कहीं पर संविधान में लिखा हुआ नहीं है। इसके लिए हमें बड़ा रैली करने की ज़रूरत है। जो क्वेश्चन है उसमें क्या क्वेश्चन आपने कहा?
तो ये झारखंड के हित में गठबंधन की बात नहीं मानी ना।
अच्छा, ये तो वो मेरे जैसे उसमें आदिवासियों को गोलबंदी ही इन दोनों तीनों मुद्दों को बचाएगा।
अच्छा,
हम उसको प्रयास कर रहे थे, हम प्रायोरिटी ही करेंगे। हमको चाहे कुछ भी कर दीजिएगा, जहाँ से भी कुछ भी एक्शन फैक्शन चाहे जो भी आप बोलिएगा, लेकिन आदिवासी पर खतरे होंगे तो हम उसको इतनी प्रायोरिटी करेंगे कि बाकी चीज़ों को हम नहीं देखेंगे। इसीलिए आदिवासी का गोलबंदी करना जरूरी था मेरे लिए, ताकि केंद्र सरकार जो बीजेपी के पास ये दोनों चीज़ों को वो ख़त्म कर रहा है, उसको हम प्रेशर कर सके कि आदिवासी गोलबंद है, ये पॉलिटिकली नहीं है, सामाजिक रूप से गोलबंद है, और तुमको देना पड़ेगा, नहीं तो इतना इतना आदिवासी हम लोग सब घेर लेंगे आपको। ये आंकड़ा प्राप्त करना था हमको उस दिन उठने का।
क्षेत्र की जनता को हमेशा आपने बरगलाने का काम किया।
अब उसमें क्लियर नहीं है कैसा बरगलाने का काम है, तो ये इनकम्प्लीट क्वेश्चन है I think. इस पर कैसा बरगलाने का बात है, पॉलिटिक्स तो <laughs> पॉलिटिक्स का तो बात ही है, मगर वो स्पेसिफिक रूप से कुछ कहे होते कि कैसा करके आप बरगला रहे हैं तो उसका जवाब हम दे सकते थे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इन सवालों का जवाब दिया।
जी जी, बहुत धन्यवाद आप लोगों का।
तो ये थे विधायक जी चमरा लिंडा जी, जिन्होंने जो जन जागृति मंच की ओर से जो सवाल दागे गए हैं उन सवालों का जो है उन्होंने जवाब दे दिया है। जिस तरह से बात की जाए, मतलब जो भी लोगों की जो बात की जाए, जो मरने पर जो है जाते नहीं है, या तो सड़क निर्माण में कुछ ये हुआ तो ज़मीन कब्जाने का आरोप है, मतलब कई तरह के आरोप जो है इन पर लगे हैं। तो विधायक जी ने पूरे आरोपों को हमारे कैमरे के माध्यम से बताने और समझाने का काम किया। तब देखने वाली बात हो कि जन जागृति मंच का जो आरोप है वो विधायक जी के जवाब से वो संतुष्ट हैं या नहीं, वो तो देखने वाली बात होगी। लेकिन जन जागृति मंच के जो आरोप है विधायक जी क्या कहेंगे, इनके आरोप पर क्या कहेंगे?
ये जन जागृति मंच ही मेरी पॉलिटिकल राइवलरी वाले प्रतिद्वंदी है। हाँ, तो जाहिर है कि हम जिस पॉलिटिकल वे में हैं, जिस लाइन में हैं, वो प्रतिद्वंदी है, तो मेरे खिलाफ में तो रूमर फैलाएगा ही, गलत बात करेगा ही। पॉलिटिक्स में तो छल बल कल चलता है, तो छल और बल का सहयोग कर दिया, लगा दिया है। इसीलिए हम लोगों ने उसको क्लियर करने के लिए आप लोगों का सहयोग लिया और हम आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हैं कि हम लोग इसको क्लियर कर दिए, क्योंकि अगर वो मन से चाह रहा होता तो ऐसा क्वेश्चन ही नहीं उठाता जिसका जवाब उसको पता ही नहीं है, चाहे उसके विषय में भी पता नहीं है, तो नहीं उठता ये चीज़ सवालें।
तो ठीक है, तो सुन लिया आपने कि जन जागृति मंच का जो है जो सवाल था उन्होंने विधायक जी किस तरह से जवाब दिए हैं। तो ये पूर्ण जवाब इन्होंने दिया है। जिस तरह से सवालों का जो बौछार था तो विधायक जी ने उन सवालों का जवाब पूरी तरह से दे दिया है। तो इस पर जो है आप जब चैनल देखेंगे और चैनल देखकर जो है विधायक जी का जब जवाब जब आप देखेंगे तो उसका कमेंट जो है आप ज़रूर करके बताएं कि इनके जवाब से आप संतुष्ट हैं कि नहीं। तो देखते रहिए GN Bharat. Gumla से मैं मोहन कुमार।
hemant soren जी से हमारा बहुत अच्छा संबंध रहा है शुरू से। उसको जेल जब भेजा गया तो हम लोगों ने, मगर हम लोग कल्पना मैडम से प्लान बना रहे थे कि उसको छूटना कैसे है, छुड़ाना कैसे है। sarna code नहीं देने का प्रावधान नहीं करोगे तो वो ठीक नहीं होगा। और जब बंद तो बंद, चक्का जाम तो पूरे झारखंड चक्का जाम, रेल जाम तो वो भी जाम।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।